श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आज जैसा कि आप सभी को पता है, आज 29 जुलाई, साथ ही आज शनिवार का दिन पड़ रहा है, श्रावण माह का महीना चल रहा है और आज पद्मिनी एकादशी भी है। दर्शकों, कहते हैं कि जो पद्मिनी एकादशी होती है इसका अपने आप में काफी विशेष महत्व माना जाता है। इसी के साथ ही आज दुर्लभ नहीं बल्कि महासंयोग बन रहा है। आज शनिवार का दिन है और शनिदेव को न्याय का देवता कहा गया है। इसी के साथ ही दोस्तों, आज पद्मिनी एकादशी है जो कि भगवान विष्णु को समर्पित होती है। साथ ही आज श्रावण माह का महीना अभी चल रहा है। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, सावन माह का जो महीना होता है ये बड़ा ही पवित्र माना जाता है। कहा जाता है कि इन महीनों में दान पुण्य दर्पण आदि करने का काफी विशेष महत्व माना जाता है। इसी के साथ ही दोस्तों कहते हैं कि जो शनिवार का दिन होता है, इस दिन कुछ विशेष कार्य कर कर और भगवान शनिदेव की पूजा आराधना कर कर मनुष्य जीवन की अपनी जो समस्या होती हैं, जो जीवन में कष्ट होते हैं, उन्हें दूर कर सकते हैं। इसी के साथ ही दोस्तों आज हम आप लोगों को पद्मिनी एकादशी पर किए जाने वाले उपायों के बारे में बताएंगे और इस उपाय को कर आप अपनी मनोकामना को पूर्ण कर सकते हैं। अगर आपकी कोई भी मनोकामना है जो काफ़ी दिनों से पूर्ण नहीं हो पा रही है, आपको ऐसा कोई भी आपका कार्य है जिसमें आपको सफलता प्राप्त नहीं हो पा रही है, तो एक बार केवल आज पद्मिनी एकादशी की शाम, आज इस एकादशी की शाम केवल इस उपाय को एक बार जरूर कर कर देखेगा। इसी के साथ ही दोस्तों आज शनिवार का दिन भी है, भगवान शनिदेव का भी दिन है, तो ऐसे में आज के दिन आप लोगों को इस उपाय को करना है। आपके जीवन की तमाम कष्ट, तमाम दुर्बल स्थितियां, तमाम आर्थिक समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों किस प्रकार से और किस तरह से इसे छोटे से उपाय को करना है, आइए जानते हैं इस वीडियो में इस चैनल के माध्यम से। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए काफ़ी मायने रखता है। इसी के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें ताकि अन्य लोगों को भी इस वीडियो का लाभ प्राप्त हो सके। और कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें। तो दोस्तों आइए जानते हैं इस पद्मिनी एकादशी पर, इस एकादशी पर किए जाने वाले उपायों के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, जो एकादशी होती है, एकादशी चाहे कोई सी हो, प्रत्येक एकादशी का अपने आप में काफी विशेष महत्व माना जाता है। इसी प्रकार आज जो एकादशी पड़ रही है इसका भी अपने आप में काफी विशेष महत्व माना गया है। कहते हैं कि इस एकादशी पर कुछ विशेष कार्य करने से मनुष्य अपने जीवन के प्रत्येक जो पाप हैं उन्हें समाप्त कर सकता है। तो दोस्तों आज एकादशी की शाम आप सबसे पहले एक मिट्टी का दीपक लें। मिट्टी के दीपक में आप लोगों को एक लंबी बात रख देनी है और उसमें आप लोगों को देसी घी डाल देना है। उसके बाद में दोस्तों आप लोगों को एक लाल धागा लेना है और आपके घर में अगर तुलसी का पौधा हो तो उस तुलसी के पौधे के पास जाना है। तुलसी के पौधे की जड़ में आप लोगों को उस दीपक को रखकर जला देना है। दीपक की लौ आपको दक्षिण दिशा की ओर करनी है। दक्षिण दिशा की ओर दीपक के मुख को करना है, वहां पर जला देना है। और आपको एक लाल धागा अपने हाथ के बराबर लेना है और उस लाल धागे को आप लोगों को तुलसी के जड़ में, यानी कि तुलसी का जो तना होता है उसे कलाई भी बोलते हैं, उसमें आप लोगों को बांध देना है और अपने जीवन के तमाम कष्टों के बारे में आप लोगों को बोल देना है। और हाथ जोड़कर आंखें बंद कर कर आप लोगों को पूर्ण श्रद्धा भाव के साथ मात्र ग्यारह बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप आप लोगों को करना है। दोस्तों इस एकादशी पर ग्यारह बार इस मंत्र का जप करने से जीवन के तमाम कष्टों से आपको छुटकारा प्राप्त होगा। तो एक बार कर कर देखिएगा, आपको अवश्य लाभ प्राप्त होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक ख्याल रखिएगा। धन्यवाद जी, नमस्कार।